मंगलवार को रखे इन बातों का ध्यान दूर रहेंगे हमेशा संकट मंगलवार का दिन हनुमान जी की उपासना के लिए सर्वतम माना जाता है इस दिन मंदिरों में बगतों का आमबार लगा होता है बजरंग बली को परसन करने के लिए कोई मंतर जाप करता है तो कोई चालिसा का पाट करता है लेकिन मंगलवार को कुछ ऐसे कारिये हैं जो नहीं करने चाहिए इन कामों को करने से बजरंग बली रुष्ट हो जाते हैं नमबर एक हनुमान जी को बूलकर विदूद सेबनी मिठाई का भोग नहीं लगाना चाहिए इसे बजरंग बली रुष्ट हो जाते हैं हनुमान जी को बुंदी बेशन के लड़ू का भोग लगाना चाहिए ये बगवान को बहुत पिरिये हैं नमबर दू, मंगलवार के दिन मास और मदीरा का सेवन नहीं करना चाहिए इन दिनों इसका निशेवन निशेद माना जाता है ये सबी चीजे तामसिक हैं इनको ग्रैन करने से आपको अपने जीवन में प्रेशानियों का सामना करना पड़ सकता है नमबर दिन, अगर आप मंगलवार के दिन बजरंग बली का वर्ट रखते हैं तो आपको बूल कर भी इस दिन नमक का सेवन नहीं करना चाहिए नमबर दिन, मंगलवार के दिन किसी को भी उधार पैसा नहीं देना चाहिए क्योंकि इस दिन दिया गया उधार वापस नहीं आता तो बहुत ही सोच समझ कर इस दिन किसी को पैसा दे क्योंकि बाद में उस पैसे को लेने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी नमबर पांच, हमें मंगलवार के दिन ब्रमचारिय का पालन करना चाहिए, इस दिन परणे संबन नहीं बनाने चाहिए, ऐसा इसलिए माना जाता है, क्योंकि हनुमान जी ने अपने पूरे जीवन भर ब्रमचारिय का हिपालन किया है नमबर छे, मंगलवार के दिन पस्चिम और उत्तर दिशा में यात्रा नहीं करनी चाहिए, अगर आपको इस दिन यात्रा करनी पड़ भी जाए, तो घर से गुड़ खा कर निकले नमबर साथ, इस दिन सुकर और सनी से जुड़ा हुआ कोई कारिय नहीं करना चाहिए, इस दिन वस्तर भी हमें लाल और नारंगी रंग के पहननी चाहिए, ध्यान रहे, इस दिन काले या निले रंग के वस्तर नहीं पहनने चाहिए नमबर आट, मंगलवार के दिन हमें ना खुन नहीं काटने चाहिए, ना बाल कटवाने चाहिए, और ना ही दाड़ी बनवानी चाहिए 9. इस दिन ध्यान रखे किसी के वाद विवाद में ना पड़े क्योंकि मंगलवार के दिन अगर आप मंगल कारिय नहीं करेंगे तो जीवन भर लड़ाई जगडा करके पस्ताना पड़ सकता है 10. माना जाता है कि मंगलवार के दिन सोंद्रिय परसादन सामगरी खरीदने से वेवाहिक संबंदों में दरार आ जाती है इसे खरीदने के लिए सोमार या सुकरवार का दिन सबसे उप्युक्त माना गया है इस दिन खरीदे गए सामान से सोभागे में वर्दी होती है धन्यवाद